Nitish Kumar को वो शख्स माना जाता है जिन्होंने सभी विपक्षी दलों को एकजुट किया था, सभी को एक मंच पर लाया था और बनाया था इंडिया गठबंधन। जी हाँ, पिछले साल से ही ये कवायद शुरू हो गई थी loksabha चुनाव के लिए। loksabha चुनाव के मद्देनजर केंद्र की सत्ता से जो bjp को हटाने के कयास शुरू कर चुकी थी विपक्षी पार्टी, लेकिन इसमें जो सबसे बड़ा रोल निभा रहे थे वो थे nitish kumar. कहा जा रहा था कि nitish kumar ही वो शख्स है जिन्होंने सभी विपक्षी दलों को एकजुट किया है। हमने देखा था उस वक्त जो लगातार खबरें आ रही थी, जो तस्वीर यहाँ पर सामने आ रही थी पिछले साल ही, साल 2023 में, कि जो nitish kumar है वो अलग-अलग राज्यों के सीएम से मुलाकात करते हैं, जो बड़े नेता है अलग-अलग पार्टियों के, उनके नेताओं से भी खुद मिलने उनके राज्य पहुँचते हैं। लेकिन आखिर में जब वो पहली बैठक होती है 23 जून को पटना में, जो तस्वीर निकल के सामने आती है कि nitish kumar सफल हो गए सभी को एकजुट करने में, और वही nitish kumar आखिर में धोखा दे गए। लेकिन nitish kumar तो INDIA का साथ देकर, साथ छोड़कर चले गए, लेकिन अब ये जो mallikarjun kharge कह रहे हैं, वो जो दावा कर रहे हैं, क्या वो सही है? क्योंकि mallikarjun kharge कह रहे हैं कि nitish kumar ने नहीं बनाया था इंडिया गठबंधन, बल्कि rahul gandhi और congress ने इस इंडिया गठबंधन को बनाया था। वो दावा कर रहे हैं कि nitish kumar जो रोल निभा रहे हैं ऐसा कुछ भी नहीं है, nitish kumar का कहीं से भी हाथ नहीं है इस इंडिया गठबंधन को बनाने के लिए। ये जो दावा कर रहे हैं वो कितना सही है?
loksabha चुनाव 2024 से पहले congress के मुखिया mallikarjun kharge ने बड़ा दावा किया है। उन्होंने साफ किया कि विपक्षी गठबंधन इंडिया बनाने का आइडिया बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar का नहीं था। इस गठजोड़ को बनाने और लोगों को एकजुट करने का असल प्रयास congress और rahul gandhi का था। congress चीफ ने इसके अलावा यह भी बताया कि इस बार प्रधानमंत्री नरेंद्र modi के खिलाफ उनकी ओर से कौन चेहरा होगा। mallikarjun kharge ने बताया कि इंडिया गठबंधन का आइडिया nitish kumar का नहीं था। हुआ यूं था कि मेरे घर पर rahul gandhi ने कहा था कि हमें सबको इकट्ठा करना है, जिसके बाद तय हुआ कि हर नेता को बुलाकर हम लोग बातचीत करेंगे और उनसे कॉमन मिनिमम प्रोग्राम पर लड़ने के लिए कहेंगे। हमने इसी के साथ कई नेताओं को घर बुलाया, जिनमें शरद पवार, तेजस्वी यादव, nitish kumar और डीएमके के लोग शामिल थे। हमने इसी तरह विभिन्न पार्टियों के लोगों के साथ बातचीत की थी। ये तो बढ़ा चढ़ा कर पेश करने की बात है कि nitish kumar इसके पीछे है। असल में तो हमने सबको बुलाकर बैठक की और इकट्ठा किया था। pm modi के सामने congress की ओर से चुनाव में चेहरे को लेकर हुए सवाल पर congress चीफ ने आगे कहा, आपके पास एक नरेंद्र modi होंगे, पर हमारे पास देश की 140 करोड़ जनता है। वही जनता इस बार निर्णय करेगी। हम उसके फैसले के आगे सिर झुकाएंगे। वह उनके modi है, वह bjp के modi है, वह पूंजीवादियों के modi है, किसानों, गरीबों, विद्यार्थियों और मेहनतकश लोगों के modi नहीं है। अगर modi की विचारधारा होती है तब कैसे एक फीसदी लोग 50% आय हासिल कर लेते हैं। आज मिडिल क्लास वाले भी महंगाई से परेशान हैं। वे लोग उसकी कोई बात नहीं करते। बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar के इंडिया गठबंधन से बाहर जाने की बात पर mallikarjun kharge ने आगे कहा, देखिए, राजनीति में दो तरह के लोग होते हैं, वे सत्ता के लिए लड़ते हैं, ऐसा इसलिए क्योंकि वे बगैर सत्ता के जिंदा नहीं रह सकते। मैं एक ही पार्टी पर इतने साल से लड़ रहा हूँ। जब मोरारजी देसाई की सरकार थी तब हमारी पार्टी को सताया गया था और बाद में हम विपक्ष में रहे, लेकिन फिर भी लड़ते रहे। हिम्मत होनी चाहिए। जो आदमी हिम्मत हारता है और अपने विचार छोड़ता है वह देश का भला नहीं कर सकता। तो वहीं इंडिया गठबंधन के मुकम्मल खाका न ओढ़ पाने से जुड़े सवाल पर उन्होंने कहा कि हम सत्ता के लिए प्रयास नहीं कर रहे हैं और ना ही देश के प्रधानमंत्री बनने के लिए भी हमारी कोशिश है। हमारी कोशिश तो लोकतंत्र और संविधान को बचवाना है। हम लोगों के मूलभूत हकों की हिफाजत करने के लिए लड़ रहे हैं। हम इसलिए bjp को हटाने के रास्ते पर है। यही हमारा पहला एजेंडा है।
तो जैसा कि आपने देखा कि nitish kumar जो कि भले ही इंडिया गठबंधन का साथ छोड़कर NDA में शामिल हो चुके हैं और उनके NDA में शामिल होने के बाद भी हम देख रहे हैं जो सियासत बिहार में गरमाई हुई है, लेकिन बावजूद इसके अगर हम बिहार में इंडिया गठबंधन की ओर नज़र डालें तो आखिरकार वहाँ पे राजद के साथ congress की गठबंधन की बात तो बन चुकी है और loksabha चुनाव में वो साथ उतरने वाली है बिहार में। बिहार में कहीं ना कहीं से सीट शेयरिंग को लेकर राजद के साथ बात नहीं बन पा रही थी congress की और आखिर में, आखिर में कभी हाँ कभी ना करके, किंतु परंतु करके और आखिरकार दोनों के बीच सुलझा हो ही गया और बन गई इंडिया गठबंधन पर बात। लेकिन जो mallikarjun kharge जो nitish kumar को लेकर दावा कर रहे हैं कि nitish kumar ने नहीं bnaya था इंडिया गठबंधन, सभी विपक्षी दलों को एकजुट करने में congress और rahul gandhi का हाथ था, वो कितना सही है ये तो अब वही जाने। लेकिन जो तस्वीर हमने साल 2023 में देखी थी, उन तस्वीरों को देखते हुए कयास तो यही लगाए जा रहे थे कि वो nitish kumar ही थे। nitish kumar ने सभी को एकजुट किया था और हमने देखा था कि एक के बाद एक जो बैठकें इंडिया गठबंधन की हुई थी, तो एक के बाद एक जो बैठकें हुई, पहले तो ऐसा लग रहा था, ऐसा नज़र आ रहा था कि जो 28 पार्टियां एक साथ एक मंच पर उतरी है तो शायद वो bjp को इस बार टक्कर देने वाली है। लेकिन जैसे जैसे loksabha चुनाव सामने आते गए और वैसे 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 टूटता ही चला गया इंडिया गठबंधन। और अब सवाल यहाँ पर इंडिया गठबंधन के भविष्य के साथ साथ nitish kumar की सियासत को लेकर भी है और nitish kumar के, nitish kumar को लेकर आड़े हाथों लेते हुए भी लगातार congress हमलावर होती नजर आ रही है। mallikarjun kharge ने nitish kumar को लेकर ये जो बयान दिया है, क्या होता है देखने वाली बात होगी, लेकिन इस वक्त सबकी नजर टिकी हुई है loksabha चुनाव पर। आगामी महीने में शुरू होने वाला है loksabha चुनाव और चुनावी प्रचार जोर शोर से चल रहा है। सबकी निगाहें टिकी हुई है कि इस बार सत्ता कौन हासिल करती है। इस बार की लड़ाई काफ़ी दिलचस्प होने वाली है क्योंकि इस बार, इस बार अलग-अलग पार्टी नहीं बल्कि यहाँ पे दो-दो गठबंधन के बीच में लड़ाई बताई जा रही है। एक तरफ NDA और दूसरी तरफ इंडिया गठबंधन। दोनों में से, दोनों में से कौन केंद्र की सत्ता हासिल करती है ये तो आने वाला कल ही बताएगा। इसी तरह की पल पल की अपडेट के लिए बने रहिए digital khabrilal के साथ। खबरें आपकी नज़र हमारी।